कल हमने दो एग्जाम्पल्स किए थे, आज हम नेक्स्ट एग्जाम्पल करते हैं। देखो एग्जाम्पल नंबर थर्ड है ये, इसके अंदर तीन पार्ट एग्जाम्पल के। हमें एक ऑटोनोमस सिस्टम गिवन है, determine the nature of the critical point zero zero of this system. ये हमने नेचर फाइंड आउट करना है किसका, critical पॉइंट का। ये काम हमने फर्स्ट एग्जाम्पल में भी किया था और सेकंड एग्जाम्पल में भी किया था, सेम वही करना है। Second, find the general solution of this system. Second हमें क्या करना है, इसका जनरल सोल्यूशन फाइंड आउट करना है। थर्ड क्या है, find the differential equation of the path in the X Y plane and obtain the general solution of this differential equation. हमें क्या करना है, इसके differential equation, find the differential equation हमें क्या करना है, फाइंड आउट करनी है और साथ ही साथ उस डिफरेंशियल इक्वेशन का जनरल सोल्यूशन भी फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हम नेचर फाइंड आउट करेंगे। नेचर कैसे फाइंड आउट करेंगे, हमारे पास ऑटोनोमस सिस्टम गिवन है, ठीक है, तो इसे हमने कंपेयर किया इससे, जनरल से। यहाँ से हम ए की, बी की, सी की और डी की वैल्यू निकाल लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, ए बी सी डी इस मैट्रिक्स की कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखेंगे, ठीक है। यहाँ से हमने क्या कर दिया, इस मैट्रिक्स की कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिख ली। देखो ए की वैल्यू यहाँ है वन, बी की वैल्यू वन, सी की वैल्यू थ्री और डी की वैल्यू माइनस वन। तो हमने इस इस मैट्रिक्स की कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिख ली। यहाँ से हमारे पास रूट आ गए टू और माइनस टू, ठीक है। अब देखो since the roots are real, roots कैसे हैं, रियल हैं, अनइक्वल हैं and of opposite sign, so the critical point zero zero is a saddle point, ठीक है। यहाँ से हम बता देंगे कि जो critical पॉइंट है हमारे पास कैसा होगा, सैडल पॉइंट होगा। इसके बाद देखिए अब हमें फाइंड आउट करना है इसका जनरल सोल्यूशन। ये देखिए मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि जनरल सोल्यूशन फाइंड आउट कैसे करेंगे, थ्योरम से पहले किया था हमने ये काम। देखो यहाँ हमें critical path, sorry critical points and path of the linear system. देखो वी कंसिडर, हमने लीनियर सिस्टम कंसिडर किया। उसके बाद क्या करेंगे, हमने मान लिया एक्स और वाई, ये हमारे पास क्या है, इसके सोल्यूशन है। ए, ए की power lambda t, y is equals to b e raise to power lambda t. X और वाई दो लेट किए। इसके बाद एक्स और वाई की इस वैल्यू को क्या करेंगे हम, फर्स्ट लीनियर ऑटोनोमस सिस्टम में पुट करेंगे। उसके बाद हमारे पास ये वाली चीज़ आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद हम इसे सोल्व करेंगे, ठीक है। इसको सोल्व करने के बाद हमें क्या करना है, लैम्डा वन लैम्डा टू हमारे पास रूट्स आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप हमारा होगा कि हम जनरल सोल्यूशन लिखेंगे। क्या लिखेंगे हम, जनरल सोल्यूशन लिखेंगे। जो x क्या होगा, x is equals to C one A one e raise to power lambda one t plus C two A two e raise to power lambda two t. इसी तरीके से y लिखेंगे, C one B one e raise to power lambda one t plus C two B two e raise to power lambda two t, ठीक है। इस तरीके से हमें काम करना है। यहाँ पर अगर आपको समझ ना भी आया हो तो कोई बात नहीं, जब एग्जाम्पल करेंगे तब आपको सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखो बस स्टेप बाय स्टेप चलते जाना है। देखो हमें जनरल सोल्यूशन फाइंड आउट करना है। सबसे पहले देखो क्या करेंगे, हमने मान लिया x is equals to E raise to power lambda t and y is equals to b into e raise to power lambda t ठीक है? एक्स और वाई हमने दो मान लिए सॉल्यूशन ठीक है? एक्स और वाई हमने क्या मान लिए? दो सॉल्यूशन मान लिए। अब देखो, अगर ये सॉल्यूशन है तो ऑटोनोमस सिस्टम को सेटिस्फाई भी करेंगे, ठीक है ना? अगर सॉल्यूशन है तो सेटिस्फाई करेंगे करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे? यहाँ से d x by d t की वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि हमें इसमें पुट करने के लिए d x by d t भी चाहिए और d y by d t भी चाहिए। तो यहाँ से हमने क्या किया? D x by d t की वैल्यू निकाली। डेरिवेटिव कर दो विद रिस्पेक्ट टू टी क्या आएगा? A e raise to power lambda t into lambda और इसी तरीके से यहाँ से जब हम d y by d t find out करेंगे तो b into e raise to power lambda t into lambda ये आ गया, ठीक है? हमारे पास d x by d t आ गया d y by d t आ गया। अब देखिए, अब यहाँ पुट कर दो फ़र्स्ट में देखो यहाँ पे क्या करेंगे हम d x by d t की value e A e raise to power lambda t into lambda यहाँ पुट करेंगे इज इक्वल्स टू एक्स की वैल्यू प्लस वाई की वैल्यू इसी तरीके से यहाँ पर d y by d t की वैल्यू पुट करेंगे और थ्री इंटू एक्स की वैल्यू माइनस वाई की वैल्यू तो जब हम यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे, उसके बाद हमारे पास ये आ जाएगी, ठीक है? हमारे पास ये वाली चीज़ आ जाएगी। इसके बाद हमने नेक्स्ट स्टेप क्या किया? ए वाली टर्म्स को अलग रख लिया और बी वाली टर्म्स को अलग कर दिया, ठीक है? यहाँ से ए वाली टर्म्स को अलग कर दिया और बी वाली टर्म्स को अलग कर दिया तो हमारे पास ये वाली चीज़ आ जाएगी। देखो e raise to power lambda t तो कैंसिल ही हो जाएगा थ्रू आउट ठीक है ना? E raise to power lambda t e raise to power lambda t तो जो बची हुई टर्म्स है उसमें ए वाली टर्म्स को अलग कर लिया और बी वाली टर्म्स को अलग कर लिया, ठीक है? अब देखो ये हमारे पास क्या बन गया? लीनियर सिस्टम बन गया ना होमोजीनियस लीनियर सिस्टम इसको हम A x is equals to zero भी लिख सकते हैं, ठीक है? जहाँ पर ए होगा वो हमारे पास कौन सी मैट्रिक्स आई है? Lambda minus one minus one minus three lambda plus one. ये हमने क्या किया? ए मैट्रिक्स लिख दी इसके कोफिशिएंट की। एक्स हमारे पास क्या होगा? ए और b is equals to zero zero. ठीक है, ये हमारे पास क्या बन गया? एक लीनियर होमोजीनियस सिस्टम। अब देखो, लीनियर होमोजीनियस सिस्टम के पास ज़ीरो सोल्यूशन तो ऑलवेज होता है तो हमें क्या चाहिए अब? नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन चाहिए हमें तो ठीक है ना? क्योंकि हमें तो सोल्यूशन निकालना है तो हम नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन निकालेंगे। तो नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन के लिए क्या होता है? देखो यहाँ पर दो केस बनते हैं, एक तो डिटर्मिनेंट सॉरी एक तो हमारे पास बनता है यूनिक सोल्यूशन और एक बनता है इनफाइनाइटली मैनी सोल्यूशन, ठीक है? और होमोजीनियस के केस में यूनिक सोल्यूशन का मतलब होता है ज़ीरो सोल्यूशन। तो मतलब हमें तो नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन चाहिए और यूनिक सोल्यूशन कब आता है? जब डिटर्मिनेंट नॉन ज़ीरो हो। और हमें चाहिए इनफाइनाइट सोल्यूशन मतलब नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन चाहिए। तो नॉन ट्रिवियल के केस में हम लेते हैं determinant of A is equals to zero ठीक है? तो अब हमें क्या चाहिए? नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन चाहिए। तो उसके लिए हम इस मैट्रिक्स का determinant is equals to zero लेकर चलेंगे, ठीक है? अब यहाँ से जब मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट ज़ीरो लिया तो हमारे पास क्या आ गए? रूट्स आ गए lambda one is equals to two and lambda two is equals to minus two ठीक है?
अब देखो हमारे पास रूट्स आ गए। अब हमें क्या करना है कि एक बार तो लैम्डा वन के कोरस्पॉन्डिंग सोल्यूशन फाइंड आउट करेंगे और एक बार लैम्डा टू के कोरस्पॉन्डिंग सोल्यूशन फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, अब देखो जब lambda is equals to lambda one is equals to two, अब हम कौन सा काम करें जब लैम्डा की वैल्यू कितनी हो, टू हो। देखो उस केस में क्या होगा, lambda one is equals to two in third. अब हमने क्या किया, इस थर्ड के अंदर लैम्डा वन की वैल्यू को क्या रख दिया, टू, क्योंकि सबसे पहले अब हम काम किस पे करें, लैम्डा वन पे, फिर वही काम लैम्डा टू पे भी करेंगे। ठीक है, तो पहले लैम्डा वन की जगह जब हम इक्वेशन इस सिस्टम थर्ड में क्या रखेंगे, लैम्डा वन की जगह टू रखेंगे, तो हमारे पास देखो क्या बनेगा, टू माइनस वन वन और यहाँ पे टू प्लस वन थ्री। देखो तो जब हमने सिस्टम थर्ड के अंदर लैम्डा की जगह टू रख दिया तो हमारे पास ये वाला सिस्टम दो इक्वेशंस आ गई। ठीक है, इस दो इक्वेशन और दो ही अननोन ए और बी, तो इन दो इक्वेशंस को सोल्व करके हम ए और बी की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारे पास ए की वैल्यू भी वन आ रही है और बी की वैल्यू भी वन आ रही है। ठीक है, अब देखो x हमने क्या लेट किया था, a e raise to power lambda t, और y हमने माना था b e raise to power lambda t. तो यहाँ से देखो अब लैम्डा क्या लेकर चले हैं हम, लैम्डा को लेकर चले हैं टू, तो लैम्डा की जगह तो रखो टू और ए की वैल्यू क्या आई है वन, तो एक्स की वैल्यू क्या बन जाएगी e raise to power two t, और y में भी क्या रखो, b की वैल्यू कितनी वन और लैम्डा की वैल्यू कितनी टू, तो y की वैल्यू भी क्या आ जाएगी e raise to power two t. ठीक है, इतना काम हमने किसके लिए किया, जब लैम्डा की वैल्यू टू थी। अब यही सेम काम किसके लिए करना है, जब लैम्डा की वैल्यू माइनस टू होगी। अब क्या करेंगे, इस थर्ड सिस्टम के अंदर लैम्डा की जगह क्या पुट करेंगे हम, माइनस टू पुट करेंगे। देखो जब हमने इसमें माइनस टू पुट किया तो हमारे पास ये वाली चीज आ गई, ये दो इक्वेशन आएंगी। फिर इन दो इक्वेशन को सोल्व करके हमें ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ठीक है, तो यहाँ से हमारे पास ए की वैल्यू कितनी आ गई वन, जब इन दोनों इक्वेशन को सोल्व करोगे आप निकाल लोगे ए और बी की वैल्यू तो, और बी की वैल्यू कितनी आ गई माइनस थ्री। तो सेम वही काम सोल्यूशन हम क्या मान के चले थे, x is equals to a into e raise to power lambda t. अब यहाँ पर देखो ए की वैल्यू कितनी आई है वन, तो ए की जगह रखेंगे one e raise to power lambda. अब यहाँ लैम्डा कितना लेके चल रहे हैं हम, माइनस टू लेकर चल रहे हैं, तो e raise to power minus two t हो जाएगा। देखो यहाँ पर माइनस टू टी है ना, और इसी तरीके से जब y की वैल्यू लिखेंगे, y को हमने क्या लेट किया था, b into e raise to power lambda t, b की वैल्यू कितनी आई माइनस थ्री, तो minus three e raise to power lambda की वैल्यू कितनी आई है माइनस टू, क्योंकि lambda is equals to minus two के कोरस्पॉन्डिंग काम कर रहे हैं हम, तो माइनस टू टी। तो ये हमारे पास आ गई एक्स और वाई की value when lambda is equals to minus two ठीक है? तो हमने दोनों केस में निकाल लिया। अब देखो जनरल सोल्यूशन हम कैसे लिखते थे, मैंने पहले भी दिखाया था पीछे, अब यहाँ पर भी देख लो जनरल सोल्यूशन कैसे लिखेंगे? X is equals to, देखो दोनों का यूज करना है, इसका भी और इसका भी। X को कैसे लिखेंगे, इसकी किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करो, c one into e raise to power lambda, sorry e raise to power two t plus इसकी किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करो c two e raise to power minus two t, ठीक है। X की वैल्यू हमारे पास आ गई, जनरल सोल्यूशन निकाल रहे हैं हम, इस वजह से दोनों का यूज करेंगे। अब y की भी कैसे करेंगे, इसकी किसी कांस्टेंट से multiply c one into e raise to power two t plus, अब यहाँ पर माइनस है ना, तो minus c two into three e raise to power minus two t. तो ये हमने क्या लिख दिया, जनरल सोल्यूशन लिख दिया, ठीक है, जहां पर सी वन और सी टू कोई भी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है। तो सेकंड में हमें जनरल सोल्यूशन ही फाइंड आउट करना था, ठीक है। अब थर्ड देखो, थर्ड में क्या है, find the differential equation of the paths. अब हमें डिफरेंशियल इक्वेशन निकालनी है किसकी, of the path in the X Y plane, ठीक है, and obtain the general solution of this differential equation. उसके बाद उसका सोल्यूशन भी फाइंड आउट करना है। अब क्या करेंगे, देखो हमारे पास ये गिवन है सिस्टम, सॉरी ऊपर ये रहा, ठीक है। तो यहाँ से हम पहले क्या करेंगे, डिफरेंशियल इक्वेशन निकालनी है हमें। तो डिफरेंशियल इक्वेशन निकालने के लिए क्या करेंगे हम, इसको टी को खत्म करेंगे। तो कैसे करेंगे, अगर हम d x by d t करें, d x by d t upon d y by d t, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी हमारे पास, x plus y upon three x minus y. D t से डी टी एक तरीके से कैंसिल, तो d x by d y की वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है, x plus y by three x minus y, इस टाइप से हमारे पास आ जाएगा। तो यही चीज़ इसने लिख रखी है कि d y by d x की वैल्यू हमारे पास, अच्छा ये हमने d x by d d y की निकाल ली, और जब यहाँ से d y by d x की निकालेंगे तो उल्टा हो जाएगा ना ये, तो d y by d x हमारे पास क्या आएगा, three x minus y upon x plus y, ठीक है। तो d y by d x की वैल्यू आ गई हमारे पास। अब देखो ऊपर डिग्री कितनी वन, नीचे डिग्री कितनी वन, ठीक है ना। तो ये हमारे पास क्या बन रही है, होमोजीनियस, वन डिग्री की तो फर्स्ट ऑर्डर, ऑर्डर भी फर्स्ट है, डेरिवेटिव फर्स्ट टाइम है ना, तो first order differential equation. Homogeneous है तो होमोजीनियस को कैसे सोल्व करते थे हम, y को क्या पुट करेंगे, we x put करते थे ना, ये हमने पहले काम कर चुके हैं, बीएससी वाला ही है। तो देखो y को हम क्या पुट करेंगे, we x. अब डेरिवेटिव करो तो d y by d x की वैल्यू क्या आएगी, is equals to u into v का फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पर, मतलब v as it is derivative of x plus x as it is derivative of v, ठीक है। तो हमारे पास बन गया d y by d x is equals to v as it is x का डेरिवेटिव वन प्लस में x as it is v का derivative d v by d x, ठीक है। अब देखो hence six can be written as, अब यहाँ से देखो d y by d x की वैल्यू तो हम निकाल चुके हैं, तो ये वाली वैल्यू उठा के यहाँ पुट करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, थ्री माइनस we. अब देखो इसने यहाँ पर ये कैसे किया, देखो हमने y को पुट किया we x, तो यहाँ से x की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, y अपॉन v आएगी, ठीक है ना। X की नहीं v की वैल्यू निकालते हैं, v की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, y बाई एक्स आएगी, ठीक है। यहाँ से y is equals to V x है तो v की वैल्यू y बाई एक्स आ गई। अब देखो हमारे पास ये वाली थी ना, हम क्या करते हैं ऊपर से x कॉमन निकाल लेंगे तो क्या बनेगा three minus y by x, और नीचे से भी जब x को कॉमन लेंगे तो one plus y by x, तो x से तो x कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर क्या बना three minus y by x, y by x की वैल्यू कितनी v, तो हमारे पास क्या बन जाएगा थ्री माइनस वी अपॉन में वन प्लस वाई बाई एक्स, और y बाई एक्स की वैल्यू कितनी v, तो three minus v upon one plus v, ठीक है। ये dy by D x की ये वाली वैल्यू उठा के हमने, जो कि किसके इक्वल है, three minus v by one plus v के इक्वल है, इस यहाँ पर रख दी। तो हमारे पास क्या आ गया, three minus v by one plus v is equals to v plus x d v by d x. तो यहाँ से हमने देखो क्या किया, x d v by d x को इस तरफ रखा और v माइनस वी हो गया ना, ये तो सिंपली कैलकुलेशन आप कर लोगे। इस टर्म को इधर रखो, v को उस तरफ ले जाके एलसीएम ले दिया, हमारे पास ये वाली टर्म आ जाएगी। यहाँ से जस्ट वेरिएबल सेपरेबल कर रखे हैं इसने। देखो इसके बाद क्या किया, v वाली टर्म्स को एक तरफ कर लिया और x वाली टर्म्स को एक तरफ कर लिया। यहाँ से v वाली टर्म्स को एक तरफ किया और x वाली टर्म को एक तरफ कर लिया, ठीक है। तो हमारे पास ये वाली चीज आ जाएगी। देखो यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड इसने बाद में किया है, यहाँ पर किया नहीं हुआ, ठीक है। टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड क्यों किया है, ताकि जो नीचे वाली टर्म है ना ऊपर इसका क्या बन जाए, डेरिवेटिव बन जाए, ताकि इंटीग्रेशन करना ईजी हो सके, ठीक है ना। नीचे जो टर्म है ऊपर उसका डेरिवेटिव दिख रहा है ना, अब हमें वी स्क्वायर का डेरिवेटिव टू वी प्लस में टू वी का डेरिवेटिव टू और थ्री का तो जीरो हो जाएगा। तो जो नीचे वाली टर्म है ना ऊपर क्या है उसका डेरिवेटिव है, तो यहाँ पर हमने टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दिया ताकि ऊपर इसका डेरिवेटिव बना सके हम, ठीक है। भाई प्लस टू वाला काम है, इंटीग्रेशन ही करना है जस्ट। तो इसके बाद हमने इंटीग्रेशन किया, इस यहाँ पे लेफ्ट में इंटीग्रेशन क्या होगा, क्योंकि ऊपर डेरिवेटिव बन गया तो जस्ट लॉग हो जाएगा, तो वन बाई टू तो ये बाहर रह गया और इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो log of v square plus two v minus three is equals to यहाँ पर देखो minus log x plus log c dash, यहाँ पर एक कॉन्स्टेंट टर्म जुड़ती है ना, log c डैश नाम दे दिया। अब यहाँ पर देखो ये क्या बन जाएगा, log c dash by x, क्योंकि माइनस है ना, log x minus log y की प्रॉपर्टी से log c dash by x, तो ये वाला टू अब इधर जाएगा, ठीक है ना। तो क्या होगा, two into log c dash by x बन जाएगा, ये वाली चीज बनेगी। और हमें पता है log की प्रॉपर्टी से इसको हम लिख सकते हैं log of c dash square upon x square, और सी डैश स्क्वायर को इसने क्या नाम दे दिया आगे, सी नाम दे दिया, तो इसको इसने क्या लिख दिया, log c by x square, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया, log of v square plus two v minus three is equals to log of c by x square. यहाँ से log log कैंसिल, ये वाली चीज बन जाएगी। यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, वी स्क्वायर अब इसने क्या किया? V की वैल्यू पुट कर दी। V को इसने क्या रखा हुआ था? वाई एक्स रखा हुआ था तो यहाँ पर इसने v की जगह वाई एक्स रख दिया तो वाई स्क्वायर एक्स स्क्वायर यहाँ पर देखो क्या बनेगा, कर लोगे कैलकुलेशन ये देखो, y square x square plus two y x minus three, ये वाली चीज बन रही है ना लेफ्ट में तो is equals to c upon x square, ये वाली चीज बनेगी। हमने क्या किया, जस्ट y की वैल्यू रख दी। अब यहाँ से देखो y square plus two y x minus three is equals to c upon x square आ गया। सॉरी, यहाँ v की जगह क्या है, v की जगह वाई एक्स नहीं, y की जगह हमने we x रखा था, तो v की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, v की वैल्यू आ जाएगी y by x, ठीक है। V की वैल्यू y by x यहाँ रखेंगे तो y square upon x square plus two y by x minus three is equals to c by x square. X square से थ्रू आउट मल्टीप्लाई करेंगे तो y square minus two x y minus three is equals to c, three x square is equals to c. ये हमारे पास क्या आ गई, सोल्यूशन आ गया। ये देखो, ये रहा हमारे पास, where c is arbitrary constant and equation seventh is the equation of the family of paths in the x y plane. यही चीज़ हमें फाइंड आउट करनी थी, ठीक है। इसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स हैं, वैसे ही हैं जैसे आप हमने किए थे स्टार्टिंग में काफ़ी एग्जाम्पल्स, तो आप इनको खुद से ट्राई करेंगे, ठीक है।